Hi, I am Sushmita Banerjee. आज का हमारा टॉपिक थोड़ा अनोखा है। आजकल बहुत से इंसान में इंसानियत नहीं बची, पर जानवर हमें कभी-कभी बहुत कुछ सिखा देते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि जानवर से हमें क्या सीखना चाहिए। तो video को पूरा देखना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपकी फेवरेट एनिमल कौन सी है और आपने उससे क्या सीखा। और दोस्तों, पिछली बार मैंने video बनाई थी कि पढ़ाई के साथ साथ हम पैसे कैसे कमा सकते हैं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो अब जाके देख सकते हो। तो चलिए फिर आज का video स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, काउ। गाय माता तो घर घर में पाई जाती है, शायद आपके भी घर में हो सकता है। पर क्या आपने कभी ये सोचा कि इससे हमें क्या सीख लेनी चाहिए? तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। गाय हमें बहुत कुछ देती है, दूध, दही, माखन, घी, लस्सी और भी कितना कुछ। तो इससे हमें यही सीखना चाहिए कि हमें हमेशा सबसे चीज़ें बांटनी चाहिए। नंबर टू, डॉग। हम सबको पता है कि dogs are our best friends. क्या आपने हचीको की स्टोरी सुनी है? बहुत पहले जापान के एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर का एक डॉग था जिसका नाम था हचीको। वो डॉग रोज उस प्रोफेसर के साथ आता था और यूनिवर्सिटी में उनका लेक्चर ख़त्म होने तक हचीको स्टेशन में वेट करता था और शाम को वो एक साथ घर चले जाते थे। लेकिन एक दिन अचानक यूनिवर्सिटी में ही प्रोफेसर की डेथ हो गई और वो डॉग उनका इंतज़ार करता ही रहा, करता ही रहा और शाम को उसके मालिक के ना लौटने पर उदास होके चला गया। पर कहानी यही ख़त्म नहीं होती। हचीको मरते दम तक रोज़ उस स्टेशन में आता था और अपने मालिक का इंतज़ार करता था और उनके ना लौटने पर शाम को फिर उदास होके चला जाता था। इस स्टोरी पर बहुत से आर्टिकल्स लिखे गए और फिल्म्स भी बनाए गए, यहाँ तक कि हचीको की स्टैचू भी बनाए गए। वफादारी कोई कुत्तों से सीखे। इससे हमें यही सीखना चाहिए कि हमें हमेशा अपने लोगों के साथ वफादार रहना चाहिए। नंबर थ्री, रैट।
घर घर में पाए जाने वाले इन चूहों से भी हमें सीख लेनी चाहिए। शायद आपको पता नहीं होगा कि चूहे हमेशा एक साथ एक कम्युनिटी में रहना पसंद करते हैं और उनके बीच जनरली कोई लड़ाई भी नहीं होती। तो चूहों से हमें यही सीख लेनी चाहिए कि हम इंसान को भी हमेशा एक साथ मिलजुल के रहना चाहिए और कोई लड़ाई नहीं करनी चाहिए। Number four, snake. अब चूहों की बात की है तो सांप को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं? सांप की खास बात यह है कि बड़ा होने पर सांप की बॉडी बढ़ जाती है और वो अपनी स्किन को फेंक देता है और उससे पहले उस स्किन के अंदर एक नई स्किन ग्रो कर लेता है। तो इससे हमें ये सीखनी चाहिए कि बड़ा होने के साथ-साथ हमारी ज़रूरतें बदल जाती है, इसलिए हमारे अंदर जितने भी बुरे सोच है या जिससे हमें फ़ायदा नहीं होता वो निकाल देनी चाहिए और अपने अंदर नई सोच, नई चीज़ें लानी चाहिए जिससे हमें फ़ायदा हो। Number five, tiger. हम अपने नेशनल एनिमल को कैसे भूल सकते हैं? शेर शिकार करते वक्त हमेशा अपने शिकार का पीछा करता रहता है जब तक वो अपने शिकार के सामने ना आ जाता, और सामने आने के बाद वो उस पर अटैक करता है। इससे हमें ये सीखना चाहिए कि हम अगर कुछ बड़ा करना चाहे तो हमें पहले ही सबको वो नहीं बताना। जब हम अपने काम को पूरा कर ले या अपने लक्ष्य के नज़दीक पहुंच जाए तो हमें सबको बताना चाहिए। तो दोस्तों ये थी पांच लाइफ लेसन्स जो हमें जानवरों से सीखना चाहिए। दोस्तों मेरा एक फ्रेंड है Ola Poka, नहीं नहीं वो उसका रियल नेम नहीं है, चैनल का नाम है। उसका दो यूट्यूब चैनल है, Ola Poka और Little Mind. एक में वो म्यूज़िक videos बनाता है और दूसरे में ब्लॉग्स वगैरह डालता है। अगर आप इनमें इंटरेस्टेड हो तो उसका चैनल SUBSCRIBE कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इंसान में इंसानियत ना रही, जानवर बन गए सारे। अगर जानवर ही बनना है तो बुरी आदतें नहीं, उनकी अच्छी आदतें सीख लो सारे। दोस्तों अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। और अगर आपकी favorite animal यहाँ नहीं था तो भी कमेंट में बताना, मैं उसके ऊपर बाद में video बना लूँगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and keep learning.